जी।
देखिए नीलू जी, एक बात तो स्पष्ट है कि चाहे गुजरात यूनिवर्सिटी हो और चाहे अदालत की पूरी प्रोसीडिंग्स हो, देश की जनता को ये संशय अभी भी बना हुआ है कि वो डिग्री सही है कि नहीं। वो जो डिग्री दिखाई गई थी, जो जेटली जी ने और अमित शाह जी ने जो दिखाई थी, उसके समय, काल, प्रिंटिंग सब पे सवाल उठे थे। और आप देखते होंगे पूरे सोशल मीडिया में चल रहा है कि उस वक्त की डिग्रियों की प्रिंट है, जबकि कंप्यूटर चले नहीं थे, कंप्यूटर से निकली हुई डिग्रियाँ। ये सारे संशय जो थे उन वो इस बात को गहरा करते हैं कि डिग्रियों को लेकर के जो है सच्चाई वो देश के सामने आनी चाहिए, क्योंकि जो पब्लिक रिप्रेजेंटेशन एक्ट के तहत जो आप इलेक्शन कमीशन के सामने जो एफिडेविट देते हैं, वो उसमें आप ऑथ लेते हैं कि जो कुछ दिया है वो सही है। उसके तहत आपको अपनी संपत्ति है, अपनी एजुकेशन है, अपने जो जो भी कॉलम्स है उसमें सही सही जानकारी देनी होती है। अगर डिग्री फेक होती है तो ये सब कोई जानते हैं कि उसमें फिर प्रधानमंत्री जी के सामने ये संकट खड़ा होगा कि आ, क्या वो उनका आ, ये जो इलेक्शन है वो जायज है। तो ये आप और हम अच्छी तरह समझ सकते हैं कि जब कोर्ट में भी मामला गया तो कोर्ट के सामने भी ये सवाल था कि भाई जो सरकारी वकील की तरफ से कहा गया कि क्या फर्क पड़ता है कि वो उनके पास कोई डिग्री है, एजुकेशन एजुकेटेड है कि नहीं है, क्योंकि आ, वो कंपलसरी तो है नहीं, डेफिनेटली नहीं है। लेकिन जब आप लिख करके देते हैं कि एंटायर पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स में उन्होंने कोई डिग्री हासिल की है, तो ये सवाल उठा कि ये सब्जेक्ट कहाँ है, किस यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता है, इसके बारे में क्या गुजरात यूनिवर्सिटी या दिल्ली यूनिवर्सिटी या तमाम यूनिवर्सिटीज ने स्पष्ट किया कि भाई हमारे यहाँ ये सब्जेक्ट था या ये ये स्टूडेंट्स हमारे यहाँ थे।
हम्म। हम्म।
तो ये सवाल बना हुआ है, ये कोई कैंपेन चलाने की बात नहीं है, लेकिन ये बात देश की जनता को पता होना चाहिए कि आज जो कॉम्प्लेक्स सिचुएशन हिंदुस्तान की है और इसमें जो पॉलिटिकल पार्टीज रूल कर रही हैं, क्या वो देश की समस्या का समाधान कर सकती हैं? हमारे सामने पिछले आठ साल का पूरा पीरियड है, उसमें तमाम जो फैसले हुए हैं उन पर सवाल उठते हैं कि क्या ये ये ए, ए, कोई समझदार व्यक्ति ने लिए या नहीं लिए।
आप नोटबंदी का ले लीजिए, आप जीएसटी को जिस तरह से लागू किया गया उसको ले लीजिए, किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है। और जो आ, जो हमारे इकोनॉमिक इश्यूज हैं उनको किस तरह से डील किया गया है, आपके बैंकिंग सिस्टम को किस तरह से किया गया है, तो ये सवाल उठना स्वाभाविक है कि देश का शासन किसी समझदार पढ़े लिखे एक वर्ग के साथ होना चाहिए, उसके पास होना चाहिए। नहीं तो इतना बड़ा देश जो है, इसकी इतनी प्रॉब्लम्स कॉम्प्लेक्स हैं, उनको आ, आप आप टोने टोटके और अपनी आ, कच्चे कच, अधकचरे दिमाग से आप सॉल्व नहीं कर सकते। उसकी पूरी प्लानिंग होनी चाहिए, उसकी समझ होनी चाहिए, तब होगा। तो अरविंद केजरीवाल जी जो उठा रहे हैं, ये मैं समझता हूँ कि ये समय है जब इस देश को अगर बचाना है डूब जाने से, आर्थिक रूप से डूब जाने से अगर बचाना है, तो समझदार पढ़े लिखी लीडरशिप के हाथ में ये देश होना चाहिए। इस बात को जनता को बताने की कोशिश हो रही है। मैं समझता हूँ कि जो कोर्ट ने फैसला किया है, कोर्ट को कम से कम ये करना चाहिए था कि अगर आ, पहले तो ये साबित होना चाहिए कि भाई जो पूछा गया है वो गलत है, डिग्रियाँ सही हैं, डिग्रियों के बारे में जो बाद में सवाल उठे उनको देख लिया गया है, उसके बाद आप आप भले ही वो लगाएँ उनके ऊपर जो कुछ भी जुर्माना कि वो गलत इंटेंशन से किए गए हैं, लेकिन प्रधानमंत्री जैसे पद के ऊपर अगर कोई शख्स बैठा है और उसके शिक्षा शिक्षित होने के बारे में अगर सवाल उठते हैं तो उनको पार्टी को भी और सरकार को भी उसको स्पष्ट करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि हमारा दुर्भाग्य है देश का कि जनता जानना चाहती है आ, मोदी जी के बारे में बहुत गहराई तक, उनके परिवार के बारे में, उनकी एक्टिविटी के बारे में, उनके बचपन के बारे में, तो क्यों नहीं देश को पता होना चाहिए?
नहीं, देवेंद्र जी, देवेंद्र जी, देवेंद्र जी, देवेंद्र जी, देवेंद्र जी, इतिहास में ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं राजाओं और महाराजाओं के जो कि पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन उन्होंने शासन बहुत अच्छे से किया और राजपाट बहुत अच्छे से चलाया। तो अगर आज जबरदस्ती के लिए उनकी डिग्री को लेकर अगर आम आदमी पार्टी पीछे पड़ जाती है, तो आज आम आदमी पार्टी पे तो ये इस बात के आरोप लगेंगे ना कि आप बैठे बैठाए उनकी डिग्री को उछाल रहे हैं क्योंकि अब आपके पास कोई मुद्दा नहीं बचा है। मतलब एक सवाल है जो सबके मन में आ रहा है।
नहीं, वो वो आपकी बात बिल्कुल सही है कि एजुकेशन जो है केवल डिग्री से नहीं आती है। एजुकेशन आपके दिमाग की समझ में है कि आप समझदार हैं कि नहीं। ये ये ठीक है, मैं इस बात से सहमत हूँ। लेकिन जो फैसले हमारे देश में नरेंद्र मोदी जी की सरकार आने के बाद में हुए, उनको जब कोई समझदार लोग बैठ करके देखेंगे या जनता भी देखेगी तो एनालाइज करेगी क्या ये फैसले समझदारी से लिए गए, क्या ये फैसले एजुकेटेड लगने वाले व्यक्ति के द्वारा लिए गए। मुझे एक बात बताइए कि ये जो लॉकडाउन हुआ था कोरोना के अंदर, स्टेट गवर्नमेंट्स ने, तीन स्टेट गवर्नमेंट ने अपने स्तर पर लॉकडाउन लागू कर दिया था। सेंटर वाले जो है चुनाव के चक्कर में घूम रहे थे और लॉकडाउन लागू नहीं हुआ और हंगामा मच गया। फिर ये एकाएक आए, न कोई फैसला, न किसी से डिस्कशन, न कोई अलर्ट, और रात को आठ बजे उन्होंने कह दिया कि बारह बजे से सब बंद है। उसका क्या परिणाम हुआ, कितने लोग वहाँ पर बर्बाद हुए, ये ये क्या है, ये क्या बताता है? ये ये बताता है कि आपके पास समझ नहीं है। पढ़ाई होना, डिग्री होना जरूरी नहीं है, लेकिन समझ होना जरूरी है।
नहीं नहीं लेकिन देवेंद्र जी देवेंद्र जी एक सवाल है।
लेकिन ये भी तय है कि डिग्री जो है एक पैमाना है जरूर कि आप समझदार हो सकते हैं, जरूरी नहीं है लेकिन डिग्रीधारी समझदार ही हो, लेकिन पैमाना तो है।
मैं एक सवाल और करूँगी आपसे, एक सवाल और करके फिर मैं अपने बाकी पैनलिस्ट के पास जाती हूँ कि देवेंद्र जी, आ, कुछ सालों में अरविंद केजरीवाल को देखा गया था वो इस तरीके का पर्सनल कैंपेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ नहीं करते थे।
जी।
ये एक पर्सनल कैंपेन हो जाता है अगर आप ये कहते हैं कि प्रधानमंत्री अनपढ़ है, इलिटरेट है, सदन में खड़े होकर अंदर, सदन के अंदर अगर केजरीवाल इस बात को कहते हैं तो जाहिर सी बात है कि अगर वो पर्सनल रिमार्क कह के भी निकल जाएँगे तो उनका कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, because वो एक प्रिविलेज स्टेटमेंट है। क्या ये एक आपके कैंपेन में शिफ्ट है, यानी कि आम आदमी पार्टी का जो कैंपेन पहले इनडायरेक्ट होता था, आप मुद्दे मुद्दों को लेकर आते थे, अब मुद्दों से हटकर आप एक पर्सनल कैंपेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ कर रहे हैं?
नीलू जी देखिए, अगर आप इश्यूज को देखेंगे तो एजुकेशन जो है आम आदमी पार्टी का एक मेजर इशू है, मतलब सबसे बड़ा इशू ही आ, ये है।
हम्म।
हमारी तो फिलोसफी यही है कि आप जनता को एजुकेटेड कर दीजिए, उसके बाद आपके बाकी की चीजें जनता खुद करना करने में सक्षम हो जाएगी। तो एजुकेशन तो हमारा इशू है, पर पर आप
तो आप जनता को किस बात पर कर रहे हैं? ये बता कि प्रधानमंत्री अनपढ़ है, आप जनता को इस बात पर
नहीं नहीं हाँ मैं मैं उस पर मैं उस पर मैं
के जरिए कि प्रधानमंत्री अनपढ़ है।
नहीं, वह मैं उस पे उस पे आ, बोलना चाहता हूं कि देखिए क्या है कि जो पर्सनल अटैक वाला जो आप सवाल कर रही हैं, देखिए प्रधानमंत्री के मामले में तो पर्सनल आप मत कहिए, क्योंकि प्रधानमंत्री ने जो एफिडेविट दिया है उसके अंदर ये सारे जिक्र किए हुए हैं, तो उनके ऊपर सवाल है, वो पब्लिक डॉक्यूमेंट है और उस वो वो मैं नहीं समझता कि ये कोई पर्सनल कोई इशू है और पुराना है, कोई नया नहीं है, और कोर्ट के फैसले के कारण वो अभी डिस्कशन में आया है, है ना।
हम्म।
तो इस इसलिए ये आप नहीं कह सकती कि वो कोई पर्सनल कैंपेन चलाने की कोशिश है, लेकिन डेफिनेटली जिस तरह से सरकार आ, जैसे राहुल गांधी के ऊपर एक्शन चल रहा है, जिस तरह अपोजिशन के खिलाफ सरकार ने कैंपेन छेड़ा हुआ है, उसमें डेफिनेटली एक काउंटर की तरह से आप कह सकती हैं कि सरकार को घेरा जा रहा है उनकी गलतियों के लिए और उनकी कमजोरियों के लिए। लेकिन ये पर्सनल अटैक कतई नहीं है, ये एक इशू है जो देश जानना चाहती है और देश को ये पता होना चाहिए, उसका ये अधिकार है।